नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके चैनल Oz astro dinesh में। दोस्तों आज हम बात करेंगे फोर्थ हाउस पर एस्ट्रो वास्तु का। ये मेरा सेकंड पार्ट रहने वाला है वीडियो का, जिसमें जो नाइन प्लेनेट्स हमारे वो फोर्थ हाउस का सीएसएल बनकर क्या क्या अपने एट्रीब्यूट देंगे, आज इन पे चर्चा रहने वाली है, इन पे बात रहने वाली है। आप किसी भी कुंडली चार्ट का, किसी भी नेटिव का आपके पास अगर कुंडली चार्ट आया है तो आपने करना क्या है, उसके फोर्थ हाउस के सीएसएल से ही आप काफी कुछ उसको बता सकते हो। सात समुंदर पार ही क्यों ना हो आप, ठीक है, वहां पर बैठकर भी आप किसी को भी किसी को भी चुटकियों में ये बता सकते हो कि आपके घर के अंदर ये ये चीजें रखी हुई हैं, आपके घर में अवास्तु दोष है या नहीं है, या आपके घर का जो माहौल होगा, एटमॉस्फेयर होगा, फोर्थ हाउस से देखते हैं एटमॉस्फेयर, और फोर्थ हाउस क्या है, हाउस है, मकान है। तो घर के अंदर क्या रहने वाला है, घर के अंदर क्या चल रहा है, माहौल कैसा है, ये पता लगाएंगे और कैसे देखेंगे। फोर्थ हाउस के सीएसएल जो प्लेनेट होगा वो उसको ही सब प्लेनेट किस किस चीज को दर्शाता है, मैं आज आपको बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो को पूरा देखा करो और समझने की कोशिश किया करो, ठीक है। अगर आ, क्या होता है कि आप पांच सात मिनट की वीडियो देखा, फिर स्किप कर दिया, फिर आगे की तरफ चले गए, तो उसमें क्या होता है ना, तो खुद आपको यही पता लगता है मैंने बताया क्या है, जो मेरा कॉन्सेप्ट है वही समझ में नहीं आएगा आपको। तो फिर पहले मेरी बात को ध्यान से सुना करो, देखा करो मैंने बताया क्या है वीडियो के माध्यम से, ठीक है। तो मैं आपको प्रैक्टिकली समझा के चलूंगा कौन से कौन से प्लेनेट से हमने क्या देखना होता है। अब जैसे फोर्थ हाउस से जो भी प्लेनेट जो भी जुड़ जाएगा उसके जो भी एट्रीब्यूट होंगे वो कैसे देखने होते हैं, कैसे हमने किसी को प्रेडिक्ट करना होता है।
ये आपके सामने एक चार्ट बना दिया है, इस चार्ट से आपको अच्छे प्रकार से समझ में आ जाएगा। जहाँ पे चार नंबर लिखा हुआ है ये फोर्थ हाउस है, ठीक है जी। मकान की जो ऊर्जा का भी अगर पता लगाना हो कि उस मकान में, सबसे पहले तो हम देखेंगे उस मकान में वास्तु दोष है या नहीं है, वो फोर्थ हाउस के सीएसएल बताएगा, ठीक है। फोर्थ हाउस का सीएसएल बताएगा। इसके साथ साथ एट्थ हाउस का सबलोड भी जहां पे प्लेस्ड होगा, मैं बता दूं आपको, एट्थ हाउस का सबलोड जिस किसी भी हाउस में बैठा होगा, जिस किसी नक्षत्र में बैठेगा, उस नक्षत्र के देवता में इंबैलेंस होगा दो सौ परसेंट और होता ही है, वही ट्रीटमेंट के लायक होता है प्लेनेट, ठीक है। मैं आपको बता दूं आज। बाकी जो ग्रह बाकी जो हाउसेज होंगे उनको एक्टिवेट वो किस वे में करना है और कब करना है और कब वो अपने खुद एक्टिवेट होते हैं। जब भी महादशा के दौरान, अंतरदशा के दौरान या प्रत्यंतर दशा के दौरान वो खास वो एक्स प्लेनेट जो किसी हाउस का सबलोड होकर और महादशा, अंतरदशा या प्रत्यंतर दशा के लॉर्ड का नक्षत्र स्वामी होगा तब वो उस हाउस को एक्टिवेट करेगा, रिजल्ट देगा जिस जिस हाउस को वो सिग्निफाई करता होगा। ठीक है जी, इतना क्लियर हुआ आपको। अब फोर्थ हाउस जहां पे लिखा हुआ है मैं आपको बता दूं, फोर्थ हाउस क्या है? आपका मकान है, आपका कंफर्ट है, आपका वाहन है, व्हीकल है, आपकी माता का भाव भी है। ठीक है, जो घरेलू माहौल होता है उसको दर्शाता है फोर्थ हाउस। अगर फोर्थ हाउस एट्थ हाउस से कनेक्ट हो जाता है तो उस मकान का वास्तु करा लेना चाहिए, उसके बाद ही उसमें रिजल्ट आएंगे। ये हंड्रेड परसेंट सच है। और ये डायरेक्शन में जाएंगे, डी वन चार्ट में हम जब जाएंगे तो हमें ये पता लगता है कि किस डायरेक्शन में वास्तु दोष है। ठीक है, उस मकान में कितनी ऊर्जा है और जो सदस्य उस मकान में रह रहे हैं वो मकान उनके लिए कितने परसेंट भाग्यशाली रहेगा, इतना तक पता चल जाता है इसमें। आइए मैं सबसे पहले मैं आपको बता दूं नौ ग्रह के एट्रीब्यूट जब वो फोर्थ हाउस से जुड़ते हैं तो क्या क्या अपने प्रभाव देखते हैं। चलिए मैं आपको बता ही देता हूं। स्टार्टिंग करते हैं सूर्य से। अगर फोर्थ हाउस का सबलोड सूर्य हो तो एक मिनट मैं लिख के बता देता हूं आपको। देन आई तो अगर फोर्थ हाउस का सबलोड अगर फोर्थ हाउस का सबलॉर्ड सूर्य हो तो मैं कहूंगा, जो देखो सूर्य क्या है, सूर्य अपने स्वभाव से सतोगुणी है, क्षत्रिय जाति है और एक राजा है, यानी कि ऑथोरिटेटिव प्लेनेट होगा, यानी कि ऑथोरिटेटिव है। राजा क्या है? राजा जो गवर्नमेंट को गवर्न करता है, हम इसको ऐसे लें। जब किसी का भी फोर्थ हाउस का सीएसएल सूर्य ग्रह होगा तो जाहिर सी बात है ऐसे जातक का मकान एक गवर्नमेंट हाउस होता है, गवर्नमेंट कोई एम्प्लॉय होता है, उनको कोई क्वार्टर वगैरह कोई गवर्नमेंट बिल्डिंग मिली होती है रहने के लिए, फर्स्ट बात, ठीक है। या उस मकान का मुखिया एक ऑथोरिटेटिव नेचर का मिलेगा। अगर देखो दोनों भी चीजें हो सकती हैं, और ये भी हो सकता है कि जिस नेटिव का फोर्थ हाउस का सीएसएल सूर्य हो तो घर में उसकी प्रधानता रहती है, वो अथॉरिटेटिव नेचर का होगा, ठीक है, इतना ध्यान रखें। सूर्य सतोगुणी होने के कारण हो सकता है, देखो उस मकान में जो सदस्य रह रहे हैं उनकी जो बिहेवियर है, उनका जो व्यवहारिकता है, सबके लिए एक नेगेटिव थॉट्स पैदा कर दे, एक नेगेटिव थॉट्स को जन्म दे दे। बिकॉज देखो जिनकी भी सोच विचार उनके लिए नेगेटिव रहेंगे ना, वे सिर्फ वही लोग होंगे जो बुरे आचरण वाले होंगे और तमोगुणी होंगे। देखिए प्रत्येक ग्रह पर मैं विस्तार से तो बता नहीं सकता क्योंकि समय की कीमत को देखते हुए मैं वीडियो बनाता हूं। चलिए अगर चंद्रमा किसी का फोर्थ हाउस का सबलॉर्ड चंद्रमा हुआ तो सीधी सी बात है वाटर एलिमेंट को दर्शाता है, वो मकान काफी बड़ा हो सकता है, या हो सकता है किसी नदी किनारे या कोई आसपास में वाटर रिलेटेड कोई सोर्स हो उनके घर के आसपास में, या नजदीक या कोई बावड़ी कुआं मकान के आसपास हो सकता है। खेतों में भी आजकल होता है ऐसे मकान बना लेते हैं तो आसपास में कोई वेल रहा होगा पहले भी कोई, या फिर वो सबमर्सिबल जो खुद का जो लगाते हैं तो उसमें भी मून को ही दर्शाता है वो। और हो सकता है मकान के अंदर स्विमिंग पूल हो, ठीक है जी, क्योंकि जो पहले बावड़ी व कुएं होते थे ना, वो राहु की प्रधानता बढ़ने पर चंद्रमा अब स्विमिंग पूल में चेंज हो गया, स्विमिंग पूल में चेंज हो गया। जैसे पहले घोड़ा गाड़ी सूर्य बोलते थे जिसको रथ कहते थे, वो राहु के अंडर में आने के कारण गाड़ियों का रूप ले चुका, ठीक है जी, ये इतना ध्यान में रखें। सबकॉन्शियस इसमें कॉमन सेंस चलता है astrology में। अब ऐसा नहीं है कि आप के घर पे इतने हाथी घोड़े खड़े हो जाएंगे, आपके पास अस्तबल होगा, ऐसा नहीं बोलेंगे हम। अस्तबल बनाने वाले बड़े बड़े जो योद्धा हैं वो बना भी रखा उन्होंने, ठीक है जी, ऐसी बात नहीं है कि वे अस्तबल नहीं, अस्तबल खत्म हो गए हैं। लेकिन घोड़ों पे कौन चलता है आज के दिन? वो जो घोड़े गाड़ियां हैं वो कार गाड़ियां हैं आज के दिन, मोटर गाड़ी, ठीक है जी।
तो ऐसे हम मतलब प्रेडिक्ट करेंगे। ऐसे मकान वाले व्यक्ति काफी भावुक व मिलनसार होते हैं। ये लड़ाई झगड़े से दूर सबकी भावना के साथ जुड़कर रहते हैं। जब फोर्थ सीएसएल मून अच्छी स्थिति में हो तब, खराब स्थिति में हो तो वेस्ट नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट को खराब समझे अपने को। और व्यक्ति पीने का आदि हो जाता है, वहां पर दारू पीना स्टार्ट कर देता है, नशीले पदार्थों का सेवन करना स्टार्ट कर देता है, वो लत लग जाती है उसको। अब मंगल किसी का फोर्थ हाउस का सबलोड हो, अब मंगल किसी का फोर्थ हाउस का सबलोड हो तो देखो बेस्ट हुआ तो सबके लिए अग्रणी रहेगा, खड़ा रहेगा सबकी हेल्प में। अदरवाइज झगड़ालू स्वभाव, एनर्जेटिक काफी रहते हैं, एक्शन ओरिएंटेड पर्सन होते हैं, तुरंत एक्शन लेते हैं ऐसे व्यक्ति। जल्दबाजी में आके कोई ऐसा निर्णय लेते हैं जिन घरों में जिनका फोर्थ हाउस का सीएसएल ऐसा रहता है ना, उनके घर के अंदर वो एट्रीब्यूट मिलता है, वो बंदे के अंदर एट्रीब्यूट नहीं, वो तो लगन से नोट करेंगे हम। उनके घर के अंदर जो एनर्जी रहेंगी ना वो इस प्रकार की रहेंगी। ये ध्यान से सुने मेरी बात को, और ये किसी किताब से निकाल के नहीं लेके आया हूं मैं, ये विद्या प्रैक्टिकल है, मैं खुद का मेरा अनुभव है, मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। देखिए मैं आपको बता दूं, अगर देखो मार्स किसी का एट्थ से कनेक्ट हो गया ना, एट्थ एट्थ हाउस से किसी भी वे में कनेक्ट हो गया, नक्षत्र लेवल पे हो गया या सबलोड लेवल पे हो गया, ये हो गया कंजक्शन में हो गया, तो ये समझे कि साउथ साउथ वेस्ट में अगर दरवाजा हो या साउथ में हो या साउथ साउथ ईस्ट में हुआ, तो उस टाइम पे बड़ा संभल के रहें और उसको जल्दी से ट्रीट करा लें, ठीक है। अदरवाइज इन डायरेक्शन को बैलेंस करके चलें घर में, नहीं तो ऐसा ना हो कोई बड़ी प्रॉब्लम ना खड़ी कर दे। सडन कुछ राहु से कनेक्ट हो गया तो गोलीकांड करा सकता है बिल्कुल। ये देखो इस मकान में अगर देखो कोई ज्यादातर हम देखेंगे तो पुलिस वाले या सेना में जरूर हो गया व्यक्ति जिनका फोर्थ हाउस का सीएसएल हो और साउथ की तरफ फेस हो, तो ऐसे व्यक्ति ना जो सेना में होते हैं या पुलिस वाला जरूर मिलता है। और मार्स क्या है, मशीनरी है, मार्स मशीनरी भी है, मार्स एनर्जी है, मैकेनिकल लाइन में भी हो सकता है व्यक्ति। ऐसे मकान में जो सदस्य रहते हैं वो हमेशा मोहल्ले में एक सैनिक की तरह रक्षक भी होते हैं। ये वो व्यक्ति होते हैं जो एक्टिव रहते हैं चौबीस घंटे। इनके घर में जिम से रिलेटेड सामान और हथियार, एमओ वगैरह आराम से मिल जाता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
घर में ज्यादा तड़क भड़क वाले रंग पसंद करते होंगे। हो सकता है कोई पुलिस स्टेशन या हेल्थ क्लब घर के बिल्कुल नजदीक ही मिल जाए। ठीक है जी, इसमें वीनस को भी देखेंगे। ये सब के सब सबसे जरूरी हो जाता है जब फोर्थ सीएसएल वो कोई भी प्लेनेट हो, हम मकान कारक वीनस को नहीं भूलेंगे, इतना जरूर ध्यान रखें। और अगर देखो मरकरी हुआ तो खेल कूद, स्टेशनरी की तो स्टेशनरी की कोई दुकान घर के बगल में हो या घर में ही हो, बिल्कुल हो सकता है वो रेंट पे दे रखी हो। ठीक है, आ, जितने इस घर में रहेंगे ना वो एजुकेटेड पर्सन होते हैं ऐसे व्यक्ति। घर के अंदर पार्क जरूर बनाते हैं लोग, हरियाली ज्यादातर रखते हैं, मतलब पेड़ पौधे प्लांट लगा लेते हैं घर के अंदर, खासकर मनी प्लांट जरूर मिलेगा इनके घर में। और देखते हैं ना ज्यादातर जो टैडी का भंडार लगा लेते हैं ना घर में, टैडी हुआ टोये के रूप में, ठीक है, ऑब्जेक्ट ज्यादा रहते हैं इनके घर में। घर में लाइब्रेरी टाइप कोई अलमीरा वगैरह, मतलब डेकोरेशन ऐसे बना देंगे कि मतलब एक रूम के अंदर भी कहीं भी प्रधानता मिल जाती है मरकरी की, मरकरी के एट्रीब्यूट मिलेंगे, अलग से पता लग जाएगा ये घर बुध का। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कोई उसमें लाइब्रेरी टाइप कोई डेकोरेशन आइटम मिल जाए आपको घर में। ऐसे मकान में जो सदस्य रहते हैं वो खेल कूद में ज्यादा रुचि रखते हैं, बैडमिंटन वगैरह। आप जुपिटर पे आ जाते हैं जी, जुपिटर फोर्थ हाउस का सबलॉर्ड जुपिटर हो। मैं इसको लिख देता हूँ, मैं इसको लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अगर फोर्थ हाउस का जुपिटर आ जाए, किसी का फोर्थ हाउस का सबलॉर्ड जुपिटर हो, तो स्पिरिचुअल हाउस होता है वो, स्पिरिचुअल हाउस होता है वो। उस घर में भजन कीर्तन और कथाएं हमेशा चलती रहती हैं, पूजा पाठ होगा, पूजा पाठ से रिलेटेड महोत्सव होते रहेंगे घर में, और गुरु और महात्माओं का आदर होता है उस घर में। दान दक्षिणा देने वाले व्यक्ति होते हैं ऐसे घर में रह रहे व्यक्ति। गुरु और महात्माओं की फोटो भी आराम से मिल जाएगी उनके घर में बहुत ज्यादा मात्रा में। कल्चर कोई भी रहे, इसमें कल्चर से कोई मैटर नहीं है, सूत्र सब पे लागू होगा, सब पर अप्लाई होगा भाई। ऐसा नहीं है कि सिर्फ सनातनियों पर, हिंदुओं पर ही लागू होता है ये, ऐसा कुछ नहीं है। वो कोई भी कल्चर पे हो, हर सब पे लागू होगा वो। और क्रियाएं यही रहेंगी। हो सकता है किसी ने अपने पीर पैगंबरों की फोटो लगा रखी हो, अगर मुस्लिम धर्म से है, क्रिश्चियन हो गए तो ईसा मसीह वगैरह की, या कोई सिंबल क्रिश्चियन के जो होते होंगे वो मुझे ज्यादा मालूम नहीं है उनके बारे में, ठीक है। तो अपने कल्चर का कोई ना कोई वो सब ये चीजें करते होंगे अपने घर में। पवित्र जल बोलते हैं ना क्रिश्चियन जो लोग होते हैं वो वो घर पे मिलेगा ऐसे व्यक्तियों को, ऐसे व्यक्तियों का खासकर। और जो ये जुपिटर प्रधानता वाले व्यक्ति होते हैं ऐसे।
ये ऐसे व्यक्ति हमेशा देखना ये astrology पे खर्च करते हैं, ठीक है, astrology पे भी खर्च, खर्च करते हैं ऐसे व्यक्ति। वो जब करते हैं जब जुपिटर फोर्थ हाउस का सबलोड और ट्वेल्थ हाउस में आ, से रिलेट हो, नक्षत्र लेवल पे स्क्रिप्ट में हो सकता है कभी फोर्थ हाउस का सबलोड इलेवेंथ हाउस में प्लेस्ड हो जाए और ये चंद्रमा के नक्षत्र में प्लेस्ड हो गया, चंद्रमा फाइव और ट्वेल्व दे रहा वहां पे। तो मैंने देखा था, ये योग था किसी का, प्रैक्टिकल में बता रहा हूँ। तो वो ना astrology पे ज्यादा खर्च करता था वो व्यक्ति। अगर ये सब नहीं भी हो तो उस घर में दिव्य कथाएं और मंत्र का जप जरूर होता रहेगा। अगर वो हो सकता है वो मोबाइल में भजन चला के रखें, कीर्तन चला के रखें, उनके घर से आवाज आएगी, पता लगेगा, वो बता देगा, पड़ोसियों को बता देगा कि भाई मैं जुपिटर हूँ, ठीक है। ऐसे व्यक्तियों के ना आ, कई दफा घर में बरगद या पीपल के जो वृक्ष है ना, वो कहीं ना कहीं मतलब आसपास रहते हैं ऐसे व्यक्तियों के, वो पीछा नहीं छोड़ते। ये भी नोट रखें। और एक और खास बात, टीचर भी हो सकते हैं उस घर में, ज्यादातर टीचिंग लाइन में होंगे। जो भी आगे तक मैं बता रहा हूँ वो सदस्य जो रहते हैं ना उसमें टीचिंग लाइन में हो सकता है, ट्यूशन सेंटर हो घर में, ठीक है ना। ये ऐसे नोट करेंगे, ऐसे लेंगे इस चीज को। अभी फिर मैं देखो इसके बाद जो मैं बताऊंगा, इसके बाद जो मेरा नेक्स्ट पार्ट आएगा ना, पार्ट नंबर थ्री, उसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि जो ये राशियां होती हैं इनसे स्थान देखना होता है ना, कौन सा स्थान को कौन सी राशि गवर्न करती है, अलग अलग बताया गया है कि किस राशि का क्या स्थान है, वहां की मिट्टी कैसी होगी, क्योंकि देखो अब उससे अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। और मैं बिल्कुल स्पष्ट बोलता हूँ, बिल्कुल अपनी लोकल लैंग्वेज में बात करता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि काफी जो बंदे हैं जो हरियाणा से बिलोंग करते हैं वो मेरी बातों को आराम से समझ पाए। को ले लेते हैं। इसके बाद आता है वीनस। जुपिटर के बाद आता है जी वीनस। वीनस क्या है? वीनस तो वीनस है जी। वीनस क्या है? वीनस खुद ही हाउस है, मकान है, लग्जरी लाइफ है, लग्जरी हाउस, डायमंड्स ज्वेलरी इतनी ज्यादा मिलेगी उनके घर में, बहुत ज्यादा। वो सभी वस्तुएं जो आरामदायक होंगी, वो टैग वाली होंगी, उनके घर में मिलेंगी। लग्जरी फर्नीचर होगा, लग्जरी रहन सहन होगा, घर भी बड़ा सुंदर दिखेगा, मतलब काफी सुंदर डेकोरेटिव सभी चीजें होंगी उसमें।
वैभव का घर यही होता है जी। इसमें विलासिता की तरफ लेकर जाने वाला मकान होता है। यह सुख आराम के लालची हो जाते हैं ऐसे व्यक्ति। ये भी गुरु होते हैं, ध्यान रखना। देव देवताओं के गुरु जुपिटर हैं तो दैत्यों के गुरु शुक्राचार्य, शुक्र ग्रह यही है, गुरु शुक्राचार्य जी। मृत संजीवनी इन्हीं के पास है, मरे हुए को जिंदा यही प्लेनेट कर सकते हैं, किसी में ताकत नहीं है। मैं बता दूं आपको, ये जो सिद्धियां करते हैं ना ऐसे व्यक्ति, तो उनको बहुत जल्दी प्राप्ति भी हो जाती है सिद्धि की ऐसे मकान में। देखो नया मकान होगा मतलब उसमें ज्यादा मतलब जहां से बंदे जिनका भी फोर्थ लग्जरी से मतलब रिलेटेड होगा ना, तो ऐसे व्यक्ति है ना, यो कहे कि मतलब उनको गंदगी पसंद नहीं होती घर में। सच बताऊं, बड़ा साफ सुंदर स्वच्छ मिलेगा घर अंदर से, देखोगे ना मतलब मजा आएगा ऐसे व्यक्तियों को जाने को। ऐसे व्यक्तियों का एक खास मैं आपको बता दूं, ये वास्तु इनके घर में एक महोत्सव होता है। वास्तु की कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ वास्तु से रिलेटेड ये अपने घर में मकान में करवाते ही रहेंगे। वीनस इज वास्तु, ठीक है जी। ये अपने घर में कोई ना कोई वास्तु जरूर करते होंगे अप्लाई, ज्यादातर करते देखा है मैंने, प्रैक्टिकल बता रहा हूं, किसी बुक में नहीं लिखा है, प्रैक्टिकल मैं बात करता हूं जितने भी करता हूं। ये जो मकान भी बनाते हैं वास्तु पुरुष मंडल पर ये इनका मकान चलता है, सीधी सी बात तो ये इनके शौक जो होते हैं नवाबी हो जाते हैं। चारों तरफ देखोगे इनके घर में घुस के तो शुक्र का प्रभाव मिलेगा, लग्जरी गाड़ियां होती हैं ऐसे व्यक्तियों के घर में खड़ी, ठीक है। उस देखो अभी मकान शुक्र का मिलेगा फोर्थ हाउस का, अगर अच्छे नंबर सिग्निफाई कर रहा है तो बात कर रहा हूं मैं, तो लग्जरी गाड़ियां भी आएंगी उस घर में, वो मकान फिर गाड़ियों को खड़ी कर देगा वहां पे, ठीक है जी। ऐसे चलता है चक्कर। ऐसा ही नहीं कि स्पेशल आप ही सब कुछ कर रहे हो, नहीं, आपका जो मकान है ना उसमें भी एक आत्मा है, जड़ चेतन जिसको जड़ बोलते हैं ना, वो हाउस आपका जड़ है। वास्तु पुरुष मंडल का जो वो वास्तु है, और इनका जो एक पुरुष है वो भी मकान। या तो देखो आपको तकलीफ है तो मकान को ट्रीट करा लो, आप ठीक हो जाओगे, ठीक है। आपका कोई मकान में दोष है, मकान बीमार है तो खुद अपने आप को ट्रीट करा लो, मकान ठीक हो जाएगा। ये भी नोट रखें हमेशा। अब किसी का फोर्थ हाउस का सबलोड सैटर्न हुआ, देखो मैंने बताया था सैटर्न पे तो मैंने फोर्थ हाउस पे काफी चीजें बताई हैं, दबा हुआ खजाना भी मिलता है, ठीक है, एंटिक चीजें मिलती हैं, और पुराना हवेली मकान जो खंडरनुमा भी होते हैं वो भी फोर्थ हाउस से सैटर्न ही दिखाता है उनको। सैटर्न का मकान अंधेरा सा होगा, एक अलग सी स्मेल आएगी उस घर से, अजीब सी, जैसे पुराने सामान काफी सामान से आती है ना, पुराना फर्नीचर होगा, ओल्ड फर्नीचर हुआ, उस ओल्ड फर्नीचर से जो स्मेल आती है, या क्लोथ्स वगैरह होते हैं तो काफी टाइम में रखे रखे होता है उनको, किसी बेड में अलमीरा में रख देते हैं तो उसमें एक स्मेल सी हो जाती है अजीब सी किस्म की। तो वो स्मेली टाइप जो होता है ना, सैटर्न का मकान होता है, स्मेल से ही, क्योंकि मैं जाता हूँ वास्तु करने के लिए, जब मैं एंट्री करता हूँ तो सबसे पहले मैं ना आसपास का जो माहौल होता है ना, मैं उसको काफी रेक्टिफाई करता हूँ, काफी एनालिसिस करता हूँ आसपास। ऐसे ही नहीं मैं अब यहाँ गया हूँ, विजिट की है, वो जो मेरा चैनल उन्होंने सब्सक्राइब किया उनको तो पता ही है मैं कैसे जो ट्रीट करता हूँ। ऐसे ही नहीं है कि भाई कोई मतलब बनी बनाई थ्योरी पे नहीं चलता, मैं एहसास करता हूँ, महसूस करता हूँ प्रत्येक चीज का, कुछ इंट्यूशन भी होती है बंदे की, ठीक है, उस सभी चीजों का पता चल जाता है। ऐसे व्यक्ति देखो क्या होता है जिनका फोर्थ हाउस में सैटर्न प्लेस्ड भी हो या फोर्थ हाउस का सबलोड हो, ठीक है, या कोई भी प्लेनेट हो, अगर वो सैटर्न के साथ कंजक कंजक्शन भी बनाए तो भी ऐसा ही समझे। पुराना बना बनाया घर या रेंटेड हाउस, क्वार्टर टाइप, ठीक है, एंटिक चीजें होंगी, एंटिक फर्नीचर होगा, ओल्ड क्लासिकल फर्नीचर जो मिलता है घर के अंदर, साल की लकड़ी सुनी है, सैटर्न, वो मिलेगी घर के अंदर। जो हवेली टाइप भी जो देखते हो ना, हवेली टाइप जो होती है वो सैटर्न है। ये सूर्य की किरणें बहुत कम आती हैं ऐसे मकानों में, डार्क हाउस कह सकते हैं उसको, हॉन्टेड भी हो सकता है, हॉन्टेड हाउस भी हो सकता है। अब भ्रम मत बना लेना बस बात का। इनका मकान खुद का जब बनने में थोड़ा सा विलंब दे देता है, जिसके नेटिव का फोर्थ हाउस में सैटर्न सबलोड हो तब तो विलंब दे देता है ये सैटर्न यहाँ का। अगर सैटर्न और वीनस खराब अवस्था में हो तब की बात मैं बता रहा हूँ, तब विलंब देगा ये मकान, अदरवाइज तो बल्ले बल्ले है, ऐसी बात नहीं। अब राहु हो किसी का, अब आ जाते हैं राहु पर। किसी का राहु प्लेनेट हो भाई, डिजिटल हाउस होगा। जो भी रोबोटिक चीजें आई है ना अभी दुनिया में, लोगों के पास नहीं आएंगे, सबसे पहले उस घर में आ जाएंगे।
वो सब चीजें वाईफाई से लेके सब कुछ एक्टिवेटेड बंदा रहेगा। वो जो आज का मॉडर्न है ना, मॉडर्न युग, उन सभी चीजें, वो सभी चीजें उसके घर में रहेंगी। खिलौने भी ऐसे मिले, कोई खिलौना आ गया ना वो भी दर्शाएगा कि राहु आ गया घर में। ऐसे घर के अंदर बार बार लाइटें ब्लिंक करती रहती हैं, कोई भी बल्ब वगैरह, कोई भी कंसील्ड वगैरह बार बार ब्लिंक ब्लिंक करती रहेगी। कोई भी खराब हो जाएगी तो ब्लिंक करेगी ऑटोमेटिकली तरीके से। घर के अंदर अर्थ बन जाएगा ऑटोमेटिकली तरीके से, करंट जैसा। किसी दीवार पे हाथ लगाएंगे ऐसा लगेगा जैसे करंट लग गया हो, ठीक है। वो राहु है। राहु क्या है? राहु करंट है। किसी भी दीवार में करंट भी दे देगा ये। अब उसको ढूंढे जाओ जी, इलेक्ट्रिशियन को बुलाया जी, इसमें देखना जी, इसमें तो अर्थ बन गया जी, और ये कैसे बना, ये इलेक्ट्रिशियन को पकड़ो, जिसने फिटिंग की है उसको पकड़ो। मैं दस से पंद्रह बंदों को ऐसे नोट कर चुका हूं जिनके घर में ये घटना घटी हुई है, ठीक है। और वो हाई फाई मकान होता है, उसमें बड़ी जबरदस्त टेक्नोलॉजी वाली जो चीजें मिलेंगी आपको वहां पे। ऐसा नहीं बंदे बंद बिंदास ही रहे वहां पे। सच बताऊं तो वो बोलते हैं ना कि इनको क्या अलादीन का चिराग मिल गया इस घर में। हो सकता है कि दूसरा पर्सन उस घर में एक रात रहे, दो रात रहे, तीसरी रात ना रुक पाए, बिकॉज वहां पे घटनाएं ऐसी होती हैं हॉन्टेड वगैरह की, जो भूतिया घटनाएं होती हैं। लेकिन उन बंदों को वो चीजें, अगर राहु बेस्ट होगा तो वो जो चीजें है ना, वो जिन होगा, जो वो जिन उनको काफी सारा पैसा सब कुछ वो देगा, ठीक है। जिन पर्सन रहेगा उनपे, उनको दिख भी जाएगा कुछ भी, अगर वो करेंगे तो वो उनसे बातें करेंगे, ऐसी बात नहीं है, नॉर्मली रहते हैं वो एक परिवार की तरह। अब किसी का खराब अवस्था में होगा तो भाई ये सभी नेगेटिव चीजें हो जाएंगी, फिर फिर घूमो, फिर ट्रीट करवाओ जी, वास्तु करवाओ, प्रॉब्लम आ गई जी मकान में, ऐसे ऐसे होता है जी हमारे साथ, एबनॉर्मल घटनाएं हो जाएंगी, बंदे के साथ ये घटना घट गई जी, घटना कैसी होंगी, डॉक्टरी लाइन में, मेडिकल लाइन में ट्रीटमेंट ही नहीं जी उन चीज़ों का। ये ऐसी चीज़ें होती हैं जी। तंत्र मंत्र सिद्धि के लिए मकान बहुत जबरदस्त रहते हैं। तंत्र मंत्र सिद्धि करनी हो ना तो फोर्थ हाउस के सब लोग जो राहु से कनेक्ट हो या राहु हो, वहां बैठ के और एक किसी खास दिशा में, ये मैं खुद अपने तरीके से बता रहा हूँ, खास दिशा में बैठ के वहां पे सिद्धि की जा सकती है। जहां दस घंटे लगने हैं वहां एक घंटे में आपको सिद्धि प्राप्त हो जाएगी, गारंटेड, ठीक है जी। और अगर वहां पे सिद्धि वो किसी रूप में किसी भी चीज की करके और उसको अप्लाई कर दिया ना, किसी को गलत भी अप्लाई कर दिया तो गलत ही हो जाएगा अगले के साथ में, ये रियलिटी है। लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए बिल्कुल भी, वो अपना कर्म खराब कर लेता व्यक्ति, ठीक है जी।
केतु क्या है जी? केतु, केतु है एक संत टाइप प्लेनेट। केतु क्या है? केतु जो ये बेचारे जितने भी वाईफाई से दूर, कई दफा तो इनका जो इंटरनेट है ना वो भी वर्क नहीं करता। और केतु मतलब इनके काफी आसपास में काफी प्रॉब्लम होगी, मतलब नॉइस इतनी ज्यादा होगी, बहुत ज्यादा इनके मकान के आसपास में। ठीक है, वो ट्रैफिक की हो सकती है। और आप भले ही वो ऐसे जगह पे बैठा हो जहाँ दूर दूर तक मतलब कि ना बंदा ना बंदे की जात, पड़ोस कम से कम होगा, होगा तो इक्का दुक्का मकान दूर दूर होगा। केतु का हाउस है वो। जैसे संत टाइप होते हैं ना बाबा लोग, महाराज, ये मायावी दुनिया से दूर ले, क्योंकि मोक्ष की प्लेनेट है वो, हो गए ना ये। ये तो माया से मोक्ष दिलाते हैं, माया को तो आपके पास आना ही नहीं देंगे ये। उस घर में जो है ना माया से दूर रखेंगे बंदे को। मतलब माया किस प्रकार की माया, देखो एक तो पैसा होता है माया, एक माया ऐसी भी चीज होती है जो राहु माया है। राहु आ, क्या है, राहु और केतु के बीच में दुनिया चलती है, सीधी सी बात तो ये है। राहु अपनी तरफ खींचेगा तो केतु से दूर हो जाएगा, केतु अपनी तरफ लेके आएगा तो राहु से दूर हो जाएगा, ऐसा मानेंगे। और केतु जिसका फोर्थ हाउस में बैठ गया, उसका मकान केतु का अगर हो गया तो हो सकता है वो हीलर हो, एक हीलर हो, मैजिक है ना, मैजिक, मैजिशियन हो वो व्यक्ति, एक हीलर होगा वो व्यक्ति। इंट्यूशन पावर हो सकती है, हीलिंग का उसमें एक जो है उस मकान के अंदर ये सब होगा जो उस व्यक्ति को ये बना देगा, वो अपनी पावर देगा उस व्यक्ति को। वो व्यक्ति बाहर जाएगा, घर से बाहर निकला, हो सकता है उसके पास वो चीज ना बचे, अगर वो तीन चार पांच दिन दस दिन बाहर रहा तो हो सकता है वो कोई गैस ना कर पाए, लेकिन जब वो उस मकान में आएगा तो तुरंत वैसा ही हो जाएगा। बोलते हैं ना कि वो संत बैठा हुआ है जो अपनी गद्दी छोड़ के जब जाता है तो कुछ नहीं कर पाता, जब वो अपनी गद्दी पे बैठता है तो वो मैजिक करता है, मैजिक होता है, उसकी बातें भी बिल्कुल ऐसे ही सौ प्रतिशत सत्य निकलती हैं। तो केतु का हाउस होता है, केतु जिसका फोर्थ हाउस का सब लोग। ठीक है जी, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ, कुछ नया लेके आएंगे। धन्यवाद।